Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आ रहा हूँ, देखिए बहुत बड़ी लर्निंग इस वीडियो से आपको मिलने वाली है। एक बहुत बड़ी लर्निंग जो हम आपके साथ यहाँ पे शेयर करने वाले हैं। Affle India का stock as expected in February 4200 पे मिलेगा और आज की डेट में इसने वो करिश्माई नंबर टच कर दिया। अब आप कहोगे यार कैसी बात कर रहे हो, शौक लगा तो अब क्या करें? क्वेश्चन आपके मन में जरूर होगा, क्या खरीद ले बहुत सारा माल या फिर बेच दे पड़ा हुआ। तो आपके क्वेश्चंस का आंसर आपके क्वेश्चंस के अंदर ही है। देखते हैं टेक्निकल एनालिसिस, फंडामेंटल एनालिसिस, इस स्टॉक को समझने की कोशिश करते हैं क्या कुछ इस स्टॉक ने आपको सिखाया। That is the most important part. Stock गिरे या स्टॉक चढ़े, जो लर्निंग उसमें मिलती है, मैं कहूंगा अर्निंग को साइड रखिए, जो अर्न लर्निंग वहां से मिलती है आपको वो इंपॉर्टेंट। यहाँ पे देखिए Affle India के स्टॉक की तरफ सीधे आपको लेके चल रहा हूं और ये देखिए आज की डेट में 4200 का प्राइस आ ही गया, 11,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन। बहुत सारे लोग सोच रहे थे ये तो ऐसे भाग रहा है, ऐसे भाग रहा है, कभी नहीं मिलेगा सस्ते में, लेकिन आया ना। देखिए, और 70% का प्रॉफिट ग्रोथ, डेट ना के बराबर, लेकिन पिछले कुछ टाइम में Affle India ने जो ताबड़तोड़ तेजी दिखाई थी उसका जवाब मिल चुका था बहुत टाइम पहले। इसीलिए फरवरी 28 को हमने वीडियो क्रिएट किया था, क्या Affle India का स्टॉक 4200 के रेट पे मिलेगा। ये 4200 4000 का जो रेंज था ये क्यों आपके लिए बताया गया, मैं कहूंगा इस वीडियो को जरूर देखें। और इससे पहले हमने जुलाई दिसंबर में भी वीडियो क्रिएट किए थे जब ये जंप आ रहे थे तब के, उनको भी देख के आप समझ सकते हो। और ये फरवरी से ही, और एक बहुत इंपॉर्टेंट जो मैं कहूंगा जो इंस्टीट्यूशनल या फिर बड़े निवेशक ट्रैप क्रिएट करते हैं, उस ट्रैप को आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ऑल्दो मैं फरवरी 28 की इस वीडियो को मैं आपको डिटेल में बता चुका हूं उस ट्रैप के बारे में, फिर से आपको इस ट्रैप के बारे में रिसेंट प्राइस एक्शन के साथ बताने की कोशिश करूंगा। तो सीधे Affle India के स्टॉक की तरफ चलते हैं और समझते हैं। देखिए Affle India का स्टॉक, ये आप अलग-अलग चार्ट्स को देख सकते हो, मैं आपको और डिटेल में यहाँ पे दिखाने की कोशिश करूंगा। Affle India के मंथली चार्ट को देखिए सबसे पहले, ये देख रहे हो अब आप पार्ट, ये देखिए किस तरीके से इस स्टॉक को बिल्कुल तीन करेक्शन, फर्स्ट सेकंड थर्ड, सब बढ़िया था, था कि नहीं था सब बढ़िया। तो भैया ये जब सब बढ़िया था तो ये कैंडल ने कैसा खतरनाक काम किया, मतलब आप देख रहे हो क्लियर कट इंडिसीजन। उसके बाद 2 महीने बेस का फॉर्मेशन, ऐसा लग रहा होगा कि भैया ये कभी भी जा सकता। अभी हम इसको छोटे टाइम फ्रेम पे समझेंगे। देखिए ऐसी सिचुएशन जब आती है ना, ये इंडिसीजन वाली कैंडल, इसको सीधे माइक्रोस्कोप लगा के जाइए, जो स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा प्राइस का छोटे टाइम फ्रेम में, that will clear the main picture. अब देखिए एज एक्सपेक्टेड ये नीचे आना था और आया। अब आपके मन में क्वेश्चन होगा क्या ये और नीचे आएगा, क्या ये 3600 की इस रेंज में भी मिलेगा? बहुत सारे क्वेश्चंस आपके मन में जरूर होंगे, लेकिन मैं आपको हमेशा कहता हूं स्टॉक खरीदना हो तो एक बात का ध्यान रखें, फॉर्मूला एक ही है, कॉम्प्लिकेट मत कीजिए, कॉम्प्लेक्स मत कीजिए। देखिए बेसिक्स पे चलिए, ये आपका अप ट्रेंड है और ये आपका डाउन ट्रेंड है, ये आपको समझना है। अप ट्रेंड से डाउन ट्रेंड के लिए रिवर्सल को देखना है, क्या रेंज बन रही है बॉटम पे, क्या आपका फेलियर स्विंग बन रहा है डाउ थ्योरी का या नॉन फेलियर स्विंग बन रहा है, और रेंज बन रही है। रेंज जनरली आपने देखा होगा वाइकॉफ स्कीमेटिक जिसको कहा जाता है, उसमें आपने देखा होगा स्प्रिंग बन सकते हैं, उसके बाद ये रेंज का ब्रेकआउट होता है, फिर pull back kind of situation आपको देखने को मिलती है, यानी कि वही हायर हाई हायर लो की सीरीज यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है। और उस चीज को जब आप देखते हो तो वो छोटे टाइम फ्रेम पे पिक्चर आपकी क्लियर हो जाती है। तो ये अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको दी, ये फॉर्मूला जो है ये बेसिक्स है। अब बात करते हैं इसी चीज को छोटे टाइम फ्रेम पे यानी कि वीकली पे लेके चलेंगे। वीकली चार्ट आप ध्यान से देखिए, देखिए हर करेक्शन हमने आपको रेगुलर टाइम पे बताया था, लेकिन इस बार जो ये सिचुएशन थी ना इस वीक में, ये वॉल्यूम देख रहे हो आप, this is the crux, this is the crux. मैं पता क्यों कह रहा हूं आपको, मतलब किसी ने इतना माल बेचा इस रेंज पे 5200 या 5000 की जो रेंज है, खूब माल चिपकाया गया। और ये देखिए इतना बड़ा वॉल्यूम और कैंडल पे कोई असर नहीं, समझ रहे हो। तो यहीं से देख के आप समझ जाओगे, ऑल्दो ये अकेला काफी नहीं है, बट आपको हिंट जरूर देगा भाई आने वाले टाइम पे ये लेवल एक बहुत बढ़िया तरीके से कोई माल धीरे धीरे करके ढीला कर रहा है यहाँ पे, समझिए। जब वो माल को यहाँ पे ढीला कर रहा है तो इसका मतलब जो प्राइस में एप्रिसिएशन हो रहा है, दिस इज जस्ट आर्टिफिशियल. आपको लगा कि नहीं लगा? आप देखिए ये सप्लाई एरिया देखिए, देख रहे हो धीरे धीरे करके, और उसके बाद फिर सीधे सीधे गया नीचे एज एक्सपेक्टेड। वो चार हजार बयालीस सौ की रेंज क्यों? क्योंकि भाई previous resistance will become support here and that's what it did. अब आप कहोगे यार ये क्या बात है, मतलब क्या सटीक। अब आप कहोगे क्या यही, यही है, अब खरीद ले। देखिए खरीदारी के लिए मैं आपको हमेशा कहता हूं कि जब प्राइस गिर रहा होता है ना तो उसको पकड़ने की कोशिश मत कीजिए। उस गिरावट के बाद जो रिवर्सल है, अगर आपको उस टाइम फ्रेम में, छोटे टाइम फ्रेम पे चाहिए, यानी कि smaller time frames will tell you कि जो स्ट्रक्चर है वो रिवर्सल का बन रहा है कि नहीं बन रहा है। इसको देखिए, इसको समझिए। तो that is the most important part. अब देखिए एज एक्सपेक्टेड प्राइस हमारा आया, रेंज में आ गया बिल्कुल। अब आपको यार खरीदारी की जा सकती है। जिसने माल ढीला करना था भाई, आप खुद सोचिए कि अगर आपने इसको 1500 के लेवल से खरीदा होगा और खूब अमाउंट है आपके पास, खूब क्वांटिटी आपके पास है, तो क्या आप इस एरिया में चाहोगे नहीं यार पंद्रह या पैंतालीस, मतलब तीन गुना से भी ज्यादा पैसा हो गया साल भर के अंदर, यार बुक कर लिया जाए थोड़ा बहुत। तो इसीलिए ये प्राइस में यहाँ पे आपको सिचुएशन देखने को मिल रही है। इस वॉल्यूम ने, 22 फरवरी के वॉल्यूम ने बहुत कुछ बता दिया था, 22 फरवरी वाले वीक के वॉल्यूम ने।
और इसीलिए हम 28 फरवरी को आपके लिए वीडियो लेके आए। अब इसी चार्ट को मैं एक और इंपॉर्टेंट पार्ट आपके साथ यहाँ पे शेयर करना चाहूंगा। अगर आप आरएसआई पे इस लेवल को देखो तो ये फरवरी में देखिए बिल्कुल टॉपिंग बन रही है आरएसआई में। टॉपिंग मतलब अपना ये रेजिस्टेंस एरिया जो है ये इस एरिया में आ चुका हाई में, अब जो है मुश्किल हो रहा है इसको पार करना। और ये पता कितना है, 80, 82, यानी कि clear cut over bought area बिल्कुल पीक पे। बट आप देखिए अभी और छोटे टाइम फ्रेम पे जाएंगे तो पिक्चर और क्लियर होगी। देखिए और छोटा टाइम फ्रेम कौन सा है, डेली का। अब तसल्ली से समझिए, इस स्ट्रक्चर से जब आप देखोगे आने वाले टाइम पे जो आपको सीख मिलेगी ना, वो शॉर्ट अपॉर्चुनिटीज को ग्रैब करने के लिए। ये चार, अ, फोर थाउजेंड या फोर्टी टू हंड्रेड का रेंज हमारे पास क्यों था, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया 200 डे के सिंपल मूविंग एवरेज भी है। और प्रीवियस रेजिस्टेंस लेवल का हमने कहा था यहां तक इस एक्सपेक्टेड है, इस रेंज में इस जोन तक ये जाने की कोशिश करेगा और ये गया। और आज की डेट में जब गैप डाउन ओपनिंग हुई, साथ में खरीदारी भी आपको देखने को मिली। बट ओवरऑल जब पिक्चर को आप देखोगे, this is the important level जो स्ट्रक्चर ब्रेक हुआ। देखिए अब ये स्ट्रक्चर जो ब्रेक हुआ, पहले तो मैं आपको इस पार्ट को बताऊंगा। देखिए price is making higher high and see the volume here, जो मैंने आपको पहले बताया, इस वॉल्यूम को देखिए इस एरिया में देख रहे हो, बिग बिग सेलिंग, और price is making higher high. And if you will see the RSI factor here in on daily time frame, you will realize this is a divergence, momentum is decreasing and price is making higher high. This is an alert, this is an indication that the fall is very near. उसके बाद देखिए आरएसआई और नीचे आता है, फिर इस रेंज में रहता है, फिर उसके बाद और नीचे गिर जाता है, इस एरिया को भी पार बिल्कुल भी नहीं किया जाता, धीरे धीरे करके फिर और डाउन आ जाता है। अब कहां पहुंच चुका है आरएसआई आज की डेट में अगर आप देखोगे तो 16 के आसपास। और ये क्या है, ये आपका है ओवर सोल्ड रीजन। अगर आप देखोगे एमएसीडी को, सिमिलर टू आरएसआई, अगर आप एमएसीडी को देखोगे क्या है, दिस इज डाइवर्जेंस। एमएसीडी भी एक momentum indicator, divergence clear cut. तो आपको इसीलिए, लेकिन हम तो आपको डाइवर्जेंस से पहले अपडेट कर दिए थे, क्योंकि कैंडल स्टिक और वॉल्यूम का जब आप एनालिसिस करते हो ना, वॉल्यूम, वॉल्यूम बहुत कुछ आपको बताता है। उसके बाद आप देखिए एमएसीडी पे क्या बन रहा है, आप कहोगे यार यहां भी तो लोअर हाई लोअर लो की सीरीज चल रही है, प्राइस में बेस फिक्स है but momentum is showing lower high lower low. And अगर कोई शॉर्ट अपॉर्चुनिटी ढूंढता है तो देखिए मेरे हिसाब से एमएसीडी जीरो सेंटर लाइन से नीचे और इस तरीके की सिचुएशन मिलती है ना, this is the best short opportunity. Although ये मैं कहूंगा ये उस कैटेगरी का स्टॉक नहीं है जहां पे आप शॉर्ट अपॉर्चुनिटी ढूंढो, एफ एंड ओ सेगमेंट का नहीं है, otherwise this is the best opportunity. और आपको ये डेट मैं दिखाता हूँ जून के स्टार्टिंग में, और उसके बाद देखिए कहां तक ये गया। तो ये लर्निंग, ये मैंने आपको बहुत सारी छोटी-छोटी लर्निंग्स यहाँ पे शेयर करने की कोशिश की और शॉर्ट अपॉर्चुनिटी की मैं बारे में बात कर रहा था। तो ये देखिए हमेशा देखिए, हम चाहे बैंक निफ्टी को ट्रेड करें, निफ्टी को ट्रेड करें या किसी स्टॉक को ट्रेड करें, हमेशा मैं आपको कहता हूं कि एमएसीडी से नीचे, सेंटर लाइन से नीचे जब स्टॉक आपका जाता है उस टाइम पे आपको देखने को मिलती है एमएसीडी में short opportunity, that is a basic. और उसके बाद आप क्लियर कट देख सकते हो इसको, रिजेक्शन को। अगर आप देखो क्लियर कट तो क्या है ये देखिए, सप्लाई गिरती हुई और सिमिलर स्ट्रक्चर कभी अगर आपको देखने को मिले अप साइड में, मतलब इस तरीके से स्ट्रक्चर जो आपका है, आ, मैं कहूंगा यहां गया, फिर और ऊपर और ऊपर और ऊपर, ये देखिए ऐसे करके अगर स्ट्रक्चर मिले ना तो मतलब ब्रेकआउट के सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा। एक और इंपॉर्टेंट लर्निंग आपको देखने को मिली यहाँ पे, मिली कि नहीं मिली? ब्रेकआउट के सक्सेस होने के चांसेस बहुत ज्यादा, और यही डाउन साइड में आप देख सकते हो, one hit, two hit, three hit, four hit and you got your breakdown and you got your profits. देखिए तो सिमिलर स्ट्रक्चर हाई, देखिए अप साइड डाउन साइड आपको बस रिलेट करने की जरूरत है। आप कहोगे यार वाह ये तो बहुत ही मजेदार सिचुएशन थी। तो एफएल इंडिया के स्टॉक में अब आगे क्या करना है उसको देखेंगे। अब आगे आपको सिचुएशन मिलेगी रिवर्सल की। रिवर्सल आपको देखने को मिलेगा किस तरीके से, यहां पे जैसे कि अभी तक अगर आप ओवरऑल स्ट्रक्चर को देखो तो क्या चल रहा है, लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर क्या आएगा, यहां पे वापसी होगी कैसे, अभी तक ये लोअर हाई लोअर लो का स्ट्रक्चर है तो वापसी कैसे होगी, या तो ये पहले हाई बना देगा फिर हायर लो बनाएगा, ये स्ट्रक्चर हो गया, या फिर यहाँ पे रेंज का आ, मैं कहूंगा रेंज बनती हुई दिखेगी, फिर रेंज का ब्रेकआउट, इस तरीके से आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलेगा। या फिर मैं कहूंगा यहाँ पे आपको क्या पहले का हायर लो मिलेगा फिर हायर हाई, तो ये इंपॉर्टेंट है। अब आपको इस तरीके से समझना होगा और आपको मौके मिलते रहेंगे। और फिलहाल मैं वाइंड अप करता हूं इस वीडियो को, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और प्राइस एक्शन सीखने के लिए ज्वाइन कीजिए मेंबरशिप, ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। Thank you, thank you for watching the video.